Hello welcome back to my channel. और ये है सूखा मटर, जो हरा मटर होता है वही, वो मैं सोख करके रखी थी। ये मैं कुछ बनाई थी पहले, उसमें से थोड़ा सा बच गया था, तो मैं सोची चलो कुछ चटपटा कुछ बनाया जाए। तो बस उसके लिए दो टमाटर, एक आलू लिया है, बड़ा साइज़ का आलू था, और कुछ लहसुन का कली है। आ, उसके बाद ये इमली है। इमली को आप या तो सोख करके रख सकते हो पहले से, अगर instant बनाना है तो मैं हल्का सा गर्म पानी में डाल दी हूँ ताकि ये सॉफ्ट हो जाए, ताकि इसको अच्छे से मैं मैश कर सकूँ बाद में। बस सब कुछ चॉप कर लिया है। एक प्याज लिया है इसमें, और कुकर में बना रही हूँ तो कुकर को गर्म कर लेना है। उसमें हल्का सा सरसों तेल डालना है और आपके पास वो जीरा और मिर्च इसको छौंक में डालना है। साथ में आप थोड़ा सा हींग डालो ताकि मटर से गैस ना बने इस चक्कर में, तो हींग अच्छा होता है हेल्थ के लिए भी। जब तड़का हल्का आ जाए तो प्याज टमाटर डाल देना है, हल्का फ्राई करना है। उसके बाद जो हमने आलू काट के रखा था उसको भी इसमें ऐड कर देना है। उसको थोड़ी देर तक सौटे करना है। और उसके बाद जो मटर है, हम लोग जो उबला हुआ मटर है, उबला हुआ नहीं सॉरी, जो मटर सूखा हुआ है उसको डाल देना है। उसको दोनों सबको अच्छे से मिक्स करके थोड़ी देर तक फ्राई करना है। इसको ये सिंपल है, इसको आप सब्जी रोटी के साथ भी खा सकते हो या ऐसे भी खा सकते हो। इसको मैं चाट का नाम दूँगी। तो बस सबको मैंने मिक्स कर दिया है। उसके बाद इसमें हल्का सा अदरक लहसुन का पेस्ट डालूँगी। अगर आपके पास खड़ा अदरक लहसुन है तो उसको भी आप चूर कर डाल सकते हो। मेरे पास नहीं है तो मैं ये डाल रही हूँ। तो बस थोड़ा सा एक एक चम्मच में डालना है आपको। उसके बाद कुछ बेसिक मसाला है जिसमें आपको हल्का सा काली मिर्च, बेकिंग पाउडर, गरम मसाला, धनिया, नमक, आमचूर और काश्मीरी चिली डालना है। हल्दी भी आप इस स्टेज पर डाल सकते हो थोड़ा सा। अगेन मेरे पास हल्दी ख़त्म हो गया था। आप भी सोचोगे कि जब चीज़ें होती नहीं तो बनाते क्यों, बट मैं क्या ही करूँ, मेरे साथ ये अक्सर होता है। तो बस सबको मिक्स कर लेना है अच्छे से थोड़ी देर के लिए। उसके बाद जो हम लोगों ने इमली को जो बॉईल किया था उसको थोड़ा सा मैश कर लेना है। मैश करके इसको आप स्टेन कर लो, जिसके अंदर जो सिट्ठी वगैरह बचा हुआ है उसको साइड करके निकाल लो। और उसके बाद उसको डाल दो, क्योंकि उसमें हल्का फुल्का वो कुछ कुछ चुभने वाला रहता है, इसलिए मैं इसको साइड कर देती हूँ। और बस ये सिंपली आपको हो गया है। इसमें आप जितना आपको इसका ग्रेवी चाहिए उसके अकॉर्डिंग इसमें आप पानी ऐड कर दो। उसके बाद तीन से चार सीटी और मीडियम हीट पे लगाओ ताकि अच्छे से जो मटर है अच्छे से वो पक जाए। तब तक के लिए आपको सीटी लगानी है। बस ये हो गया है बन के तैयार। अब इस स्टेज पे आप आपके पास अगर मठरी हो या फिर पापड़ी हो या समोसा या कुछ भी ऐसा हो, गुपचुप हो, आप उसको उसको यूज़ कर सकते हो उसको डालने के लिए, सर्विंग करने के टाइम पे। अगेन मेरे पास कुछ भी नहीं था तो मैं मिक्सचर, प्याज और हल्का सा मैं मूढ़ी जिसको हम लोग भुंजा कहते हैं, आ, वो डाल के इसको मैं अभी खाई हूँ। और इस पर आप दही वगैरह सब कुछ ऊपर से डाल सकते हो। मैं जो बस वीडियो को एंड करना था तो मैं बस दिखा रही हूँ कि हाँ आप इस टाइप से इसको आप खा सकते हो। तो बस अगर आपको ठीक लगता है, इंस्टेंट कुछ चटपटा खाने का मन करे तो आप ज़रूर ट्राई कर सकते हो। Thank you for.